सोलन में एक बहू ने अपने ससूर पर अरोब लगाया है कि उसका ससूर चोरी छिपी सोचाले में नहातिस में परिवार की महिलाओं का बीडियो बना रहा था जिसकी भनक उसके परिवार के इस तरस्यों को लगी और उन्होंने सोचाले की टंकी से मोबाइल कैमरा बरामत किया जब ये कैमरा बरामत किया तो कैमरा चालू हालत में था जिसे सोचाले की टंकी से इस तरह से फिट किया गया था कि उसमें सोचाले में हो रही सभी गतिविधियों को रिकॉर्ड किया जा सकता था परिवार जन इस घटना से सदके में हैं उन्होंने अपने दूसरे ससूर की परिवार की महिलाओं ने इस घटना का खुलासा करते हुए अपने ससुर पर अरोप लगाया है कि वसोचाले में उनके परिवार की महिलाओं का अश्लिल वीडियो बना रहा था इसलिए वो अरोपी ससुर के खिलाफ सक्त कारवाहिक की मांग करती हैं वहीं इस घटना की पुस्टी करते हुए अतरिक्त पुलिस अधिक्षक डॉक्टर शीप कुमार शर्मा ने बताया कि उन्हें महिलाओं की शिकायत मिली है जिसमें उन्होंने अपने दूसरे ससुर पर वीडियो बनाने का आरोप लगाया है फिलहाल पुलिस ने इस घटना पर आरोप लगाया है कि उसने जो है एक मोबाइल बाथरूम में चिपा के उसकी वीडियो बनाई है तो इस पे जो है इस कंप्लेंट पे पुलिस ने 354C के तहद FIR दर्च की है और फर्दर इंवेस्टिकेशन इसमें चल रही है नहीं अभी इंवेस्टिकेशन चल रही है आरो आरोडिंगली एविडेंस आएंगे उसके अनुसार कारवाई FIR दर्च की जाएगी